माता दिमित्रों स्वागत है आपका स्री मंदिर के इस नवरात्री स्प्रेशल वीडियो में जिसमें हम जानेंगे मा ब्रह्म चारेणी के पुझा विदी के बारे में आईए शुरू करते हैं इस वीडियो को नवरात्री के दुसरे दिन सुर्योजाई से पहले उठकर श्नानादी करके स्वच कपड़े पहने बाद में जहां पर घट स्थापना या तो देवी के त्वरुप की स्थापना की है वहां पर गंगाजल से भूमी को पवित्र करके मा के सामने बैठ जाएं और मा का ध्यान कर करते हुए मा ब्रह्मचारणी के इस मंत्र का जाप करें वंदे वांशित लाभाय चंद्रार्द रकृत शेकराम जपमाला कमंडलुदराम ब्रह्मचारणी मुशुपाम अब मा के सामने दुबदिप जलाएं मा ब्रह्मचारणी को पिला रंग अतिप्रिया है इसलिए नवरात्री के दुसरे दिन पिले रंग के कपड़े पहनने चाहिए और मा के सामने पिले पुष्पले कर मा का ध्यान करें मा ब्रह्मचारणी को मिश्री का भोग लगाएं और श्री मंदिर पर ब्रह्मचारणी की आरती सुनते हुए मातारानी की आरती उतारें तो ये थी मित्रो मा ब्रह्मचारणी की पुजाविदी के बारे में जानकारी इस दिन शाम को मा ब्रह्मचारणी की कथा पड़े और मा का स्टोत्रपाट करें ये है मा ब्रह्मचारणी का स्टोत्रपाट तपस्चारनी तवम ही तापत्रय निवारनी प्रह्मरूपधरामदेवी प्रह्मचारनी प्रणमाम्यः नवचक्रभेदिनी तवम ही नवऐश्वर्य प्रदायनी धनदाम सुखदाम प्रह्मचारनीं प्रणमाम्यः शंकरप्रिया तवम ही उक्ति मुक्ति प्रदायनी शां तो मित्रों आज के वीडियो में बस इतना ही हमारा श्री मंदिर पर अगला वीडियो देखना ना भूले जिसमें हम जानेंगे मा ब्रह्म चारणी की कथा के बारे में तब तक के लिए मातारानी के चड़नों में प्रातना करते हुए कि आपको और आपके पधिवार को सेहत मन रखें खुशाद रखें जै माता दियों